नमस्कार, मेरा नाम अमरनाथ है। मैं तेरह वर्षों से प्रतियोगी परीक्षा के लिए छात्रों को पढ़ाता हूं। आरओ पेपर लीक मामले में कुछ कहने के लिए आया हूं। शासन प्रशासन से एक अनुरोध और छात्रों के नाम एक संदेश देना चाहता हूं। सर्वप्रथम तो एक सूचना साझा करना चाहता हूं कि आरओ पेपर लीक की बहुत सारी खबरें हम लोग परीक्षा के बाद से ही लगातार सुन रहे हैं और शायद परीक्षा के दरमियान भी ये सुनाई पड़ गया था कि आरओ पेपर लीक हुआ है। उसके तमाम सारे वीडियो सोशल मीडिया पर अवेलेबल हैं। तमाम सारे छात्रों ने हमसे कहा, हम लोगों की क्लासेस के दौरान बार बार बच्चों के मैसेज आते हैं, सर ऐसा हुआ, सर ऐसा हुआ। तमाम सारे छात्र ये भी बताते हैं कि हमने देखा हमने देखा कि कोई पंद्रह मिनट पहले पेपर करके बैठ, वो पंद्रह मिनट में पेपर करके बैठ गया था, कोई एक घंटे में पेपर करके बैठ गया था। बहुत सारी खबरों के बाद सबसे पहले तो हम शासन प्रशासन का धन्यवाद देना चाहते हैं कि उन्होंने इस घटना को संज्ञान लिया और आपने प्रेस नोट जारी किया कि ro ARO परीक्षा 2023 के संदर्भ में कतिपय समाचार पत्रों में कुछ खबरें प्रकाशित हुई हैं। उपरोक्त को दृष्टिगत रखते हुए आयोग ने इस पूरी परीक्षा के जांच हेतु एक आंतरिक समिति का गठन किया है और साथ ही साथ ro ARO प्रारंभिक परीक्षा 2023 के सारे बिंदुओं पर एसटीएफ से जांच कराने का निर्णय लिया, जिसके लिए शासन को अनुशंसा की गई है। जांचोपरांत परीक्षा की सूचिता को दृष्टिगत रखकर आयोग द्वारा उचित निर्णय लिया जाएगा। तो ये धन्यवाद के पात्र है शासन प्रशासन की, कम से कम आपने संज्ञान लिया, वरना एक आम आदमी के, एक आम विद्यार्थी के मन में तो यही था कि पता नहीं हमारी सुनी जाएगी कि नहीं सुनी जाएगी, लेकिन आपने सुना और ये प्रेस नोट जारी किया, इसके लिए सर्वप्रथम धन्यवाद के पात्र हैं आप। लेकिन एक बात सब बच्चों की तरफ से बड़े हृदय से कहना चाहता हूं, जब कोई पेपर लीक होता है तो राम जाने कितने सपने टूट जाते हैं, क्योंकि जिसने रात रात मेहनत की है, रात रात जागा है और पढ़ा है, बारह बारह घंटे की नींद छोड़ दी है बच्चों ने। हम पढ़ाते हैं, हम जानते हैं। और जब ये पता चलता है कि कोई कुछ रुपए देकर या किसी जुगाड़ से पूरा पेपर हल करके आया होगा और हमारी मेहनत के बावजूद हम पीछे रह जाएंगे, तो हम समाज में एक वितृष्णा पैदा करते हैं, समाज में कुंठा पैदा करते हैं, समाज को एक गलत राह देते हैं। माननीय योगी जी से हमारा निवेदन है, एक कुशल प्रशासक, एक त्वरित निर्णय लेने में सक्षम। हमने देखा कि पुराने कुछ मामलों में जब थोड़ी सी भी जानकारी पता चली कि आ, नकल हुई या किस तरह हुआ, तो बिना इस बात की परवाह किए कि सरकार के ऊपर क्या प्रश्न चिन्ह उठेगा, लोग क्या कहेंगे कि आपके यहाँ नकल हो रही है, इन सब बातों को दरकिनार करते हुए भी आपने उस चीज पर ध्यान दिया और उन पर रोक लगाई या उन परीक्षाओं को रद्द किया। ऐसा ही एक निवेदन एक अध्यापक होने के नाते, तमाम सारे छात्रों की आवाज होने के नाते आपसे करना चाहता हूं। उन, उन उम्मीदों को मत टूटने दीजिएगा। यदि आप इसको संज्ञान ले रहे हैं और इतने सारे वीडियो viral हैं और तमाम सारे बच्चे कह रहे हैं, तो अगर इतना सारा धुआं है तो कहीं ना कहीं चिंगारी तो होगी। तो बस निवेदन यही है कि इन सपनों को टूटने मत दीजिएगा। अगर ये एसटीएफ के जांच के बाद आप सब चीज़ें सही पाते हैं तो पेपर रद्द करने की विनती है कि आप ये जो ईमानदार लोग हैं जिन्होंने पूरे मन से रात रात जागकर पढ़ाई की है, जो 2021 के बाद रोज़ ये पूछते थे आरओ का पेपर कब आएगा, आरओ का पेपर कब आएगा, और उनके लिए आरओ का पेपर आया और इस तरह चला जाएगा तो बहुत दुख हो जाएगा। निवेदन है शासन प्रशासन से, अनुरोध है माननीय योगी जी से, अनुरोध है उत्तर प्रदेश शासन से, यदि इस चीज को पाया जाए तो इस कड़ाई से एक ऐसी व्यवस्था बनाई जाए कि कम से कम उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, यूपी ट्रिपल एस सी और प्रदेश में होने वाली किसी भी परीक्षा में इस तरह की नकल ना हो। ये एक धब्बा होता है, ये धब्बा होता है हमारे समाज पर, ये धब्बा होता है हमारे सिस्टम पर। हम चाहते हैं ऐसा धब्बा हमारे समाज और सिस्टम पर ना लगे। सरकारें चाहे जिसकी हो, आए जाएं, कोई फर्क नहीं पड़ता है, कोई सरकार हो, लेकिन इस तरह का यदि सिस्टम बना कि जो मेहनत करने वाला छात्र है वो पीछे रह जाएगा और जो जुगाड़ वाला छात्र है वो आगे चला जाएगा, तो हम एक अच्छा समाज नहीं बना पाएंगे। एक अध्यापक के नाते मेरे हृदय की पीड़ा है। मैं पुनः शासन प्रशासन का धन्यवाद देना चाहता हूं कि आपने कम से कम इसको आ, <clears throat> देखा और आपने इसे संज्ञान में लिया। और छात्रों से कहना चाहता हूं कि आप अपनी आवाज़ बंद ना करिए, अगर बात उठी है तो आगे तक जाएगी और फिर दूर तक जाएगी। इस वार्ता को यहीं विराम देता हूं, पुनः निवेदन के साथ कि जो उचित हो वही हो। ईश्वर से प्रार्थना है, शासन प्रशासन से अनुरोध है, बच्चों से उम्मीद है। बहुत धन्यवाद।